देश भर में लोकसभा चुनाव के अब तक के चार चरण के मतदान संपन्न हो चुके हैं। इसके साथ ही पांचवें चरण को लेकर तैयारियां भी शुरू हो चुकी हैं, जिसके लिए तमाम नेता चुनावी मैदान में डटे हुए नजर आ रहे हैं। पांचवें चरण में जिन सीटों पर मतदान होने हैं, उन सीटों पर दिग्गज नेता प्रचार करते हुए अपनी अपनी पार्टी को जिताने के जनता को फायदे गिनवा रहे हैं। साथ ही विपक्षी पार्टियों और उनके नेताओं पर जमकर हमला भी कर रहे हैं। बुधवार को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे पर जुबानी हमला बोला। CM yogi ने मल्लिकार्जुन खड़गे को घेरते हुए उनको सच बोलने की सलाह दे दी। CM yogi adityanath ने कहा कि congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को सच बोलने की आदत डालनी चाहिए। उत्तर प्रदेश में congress का वैसे भी सफाया है। उन्होंने कहा कि congress हो या समाजवादी पार्टी, दोनों ने ही हमेशा बंटवारे की राजनीति की है। congress का इतिहास है, देश को पहले बांटा, फिर जाति, मत और मजहब के आधार पर बांटा, क्षेत्र और भाषा के आधार पर बांटा। आज फिर ये उसी प्रकार से विभाजन की राजनीति करना चाहते हैं। इसके साथ ही CM yogi adityanath ने क्या कुछ कहा, ये आपको सुनवाते हैं।
लोकसभा चुनाव का चार चरण संपन्न हो चुके हैं। पूरे देश के अंदर मोदी जी की जो लहर है वह एक सुनामी बनकर के सामने आ चुकी है। congress नेतृत्व का इंडी गठबंधन पूरी तरह इसकी हवा निकल चुकी है। इनकी नकारात्मक राजनीति को जनता ने पूरी तरह खारिज किया है। मुझे आश्चर्य होता है कि congress के अध्यक्ष mallikarjun kharge जी, उनको सच बोलने की आदत डालनी चाहिए। यूपी में तो congress का वैसे भी सफाया है, बुनी नहीं ब-, खुलने वाली इनकी। और congress हो या समाजवादी पार्टी, जिन लोगों ने हमेशा बंटवारे की राजनीति की हो, congress का तो इतिहास है, देश को पहले बांटा, फिर जाति, मत और मजहब के आधार पर पूरे देश को बांटा, क्षेत्र और भाषा के आधार पर बांटा। आज फिर उसी प्रकार की विभाजन की राजनीति ये लोग करके देश की पूर्ण क्षति करना चाहते हैं। भारत का जागरूक मतदाता 2014 में congress से पिंड छुड़ा चुका है। अब congress कभी पुनः देश के अंदर सत्ता में नहीं आ सकती है। दूसरा, झूठ बोल करके गुमराह करने की जो राजनीति करते हैं, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का सर्वाधिक अपमान congress ने किया। समाजवादी पार्टी की भी जब प्रदेश में सरकार थी, इन्होंने बाबा साहब भीमराव अंबेडकर और उन सामाजिक न्याय के पुरोधाओं का कितना बड़ा अपमान किया था। क्या ये सच नहीं? 2012 में समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष उस समय प्रदेश के मुख्यमंत्री बनी रहे थे, इन्होंने कहा था कि यहां पे जितने भी दलित महापुरुषों के स्मारक बने हुए हैं, इन सबको तोड़ करके यहां पर हम लोग इस, अ, कोई दूसरी चीज बनाएंगे। ऐसे ही बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के नाम पर बना हुआ कन्नौज का मेडिकल कॉलेज का नामकरण इन्होंने हटा दिया था। मान्यवर कांशी राम जी के नाम पर बना हुआ मेडिकल कॉलेज का नाम इन्होंने बदल दिया था। लखनऊ में भाषा विश्वविद्यालय का नामकरण इन्होंने बदल दिया था। इनका इतिहास तो पहले से ही, इन दोनों का इतिहास भारत के संविधान के खिलाफ आचरण करने, भारत को जाति के नाम पर बंटवारा करने और विभाजन की खाई को इतना बांटो कि बांटो और राज करो का जो congress का सिद्धांत रहा है, आज इंडी गठबंधन उसी का अनुसरण कर रहा है। दूसरा, देश की आस्था के साथ भी इसी आधार पर ये लोग खिलवाड़ करते हैं। यही खड़गे जी है ना, जिन्होंने भगवान राम और भगवान शिव को ही लड़ाने का प्रयास किया था। यानी जब जातीय लड़ाई ये लोग नहीं करा पाए और जातीय संघर्ष के आधार पर वर्ग संघर्ष की स्थिति पैदा करने में विफल रहे, तो इन लोगों ने भगवान राम और भगवान शिव के बीच में ही लड़ाई कर, करवाने का प्रयास किया था। ये तो इनकी क्षुद्र मानसिकता है जो इस तरीके से भारत की आस्था के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। ये नया भारत है। आज प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में पूरा भारत सम्मान, सुरक्षा और सुशासन के जिस नए माहौल, नए माहौल में आया है, वह आत्मनिर्भरता और विकसित भारत की संकल्पना को आगे बढ़ा रहा है।